तो गाइस बहुत टाइम से बहुत लोग मुझसे इंस्टाग्राम पे और यूट्यूब पे पूछ रहे हैं कि सर आप अपने POSTWORKOUTSHAKE में क्या-क्या लेते हैं, मतलब क्या-क्या सप्लीमेंट है जो मैं अपने POSTWORKOUTSHAKE में लेता हूं। तो मैंने सोचा एक सिंपल सा और स्वीट सा वीडियो बना के आप लोगों को अपना POSTWORKOUTSHAKE दिखा देता हूं। देखिए, मैं अपने POSTWORKOUTSHAKE में लेता हूं Whey Protein, फिर उसमें डालता हूं B C double A, glutamine, creatine nitrate, creatine H C L, creatine ethyl, और कुछ बचा कि सब हो गया, मजाक कर रहा हूँ। देखिए गाइस, मैं अपना जो POSTWORKOUTPROTEINSHAKE है वो काफ़ी सिंपल रखता हूँ, क्योंकि मैं ब्रो साइंस पे विश्वास नहीं रखता। मैं एक्चुअली एक सर्टिफाइड न्यूट्रिशनिस्ट हूँ और मैं सिर्फ वही चीज़ लेना पसंद करता हूँ जो एक्चुअल में पोस्ट वर्कआउट को, पोस्ट वर्कआउट के बाद मेरी बॉडी को एक्चुअल में जिसकी ज़रूरत है। तो आइए अब आपको बताता हूँ कि मैं अपने POSTWORKOUTSHAKE में क्या लेता हूँ। तो जैसे कि आप देख रहे हैं, यहाँ पे किचन वेइंग स्केल रखी हुई है, शेकर इंतज़ार कर रहा है, मैं इसमें डालता हूँ। तो गाइस मैं, अ, 1.5 स्कूप Whey Protein लेता हूँ, तो ये गई एक स्कूप और ये हाफ स्कूप, तो 1.5 स्कूप यहाँ पे Whey Protein हो गया। अच्छा, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़, बहुत सारे लोगों को मैंने देखा है कि ब्रांड्स के पीछे भागते रहते हैं और अपना मेजर पैसा वो लोग, अ, POSTWORKOUTPROTEIN Powder पे स्पेंड करते हैं। बहुत सारे लोगों को मैंने देखा है बोलते हैं कि मैं इस इंटरनेशनल ब्रांड का आइसोलेट ले रहा हूं, इस इंटरनेशनल ब्रांड का हाइड्रोलाइज ले रहा हूं। देखिए, मुझे तो इससे मैटर नहीं पड़ता कि मैं कॉन्सेंट्रेट ले रहा हूं, आइसोलेट ले रहा हूं या हाइड्रोलाइज ले रहा हूं। मैं बस अपने पूरे दिन की प्रोटीन रिक्वायरमेंट को पूरा करने में, अ, जुटता हूं। मतलब उस पूरे दिन के प्रोटीन रिक्वायरमेंट को मैं कैसे मैनेज करूं, कैसे पूरा करूं, मैं उस पर ध्यान रखता हूं। तो मेरे लिए ये मैटर नहीं करता कि मैं कॉन्सेंट्रेट ले रहा हूं, आइसोलेट ले रहा हूं या हाइड्रोलाइज ले रहा हूं। तो कोई भी ऐसा प्रोटीन पाउडर जिसका इंग्रेडिएंट्स नीट एंड क्लीन हो और प्रोटीन परसेंटेज आपको उसमें ज़्यादा मिल रहा हो, ऐसा आप प्रोटीन पाउडर आप अपनी पॉकेट के हिसाब से चुन सकते हैं। तो गाइज ये हो गया 1.5 स्कूप Whey Protein जो मैंने अपने शेकर में डाल दिया है। अब मैं इसमें डालूंगा 5 ग्राम्स क्रिएटिन मोनोहाइड्रेट। मेरे पास माइक्रोनाइज्ड क्रिएटिन मोनोहाइड्रेट है, तो लगभग 5 ग्राम्स क्रिएटिन मोनोहाइड्रेट मैंने डाला है। देखिए, क्रिएटिन के बहुत सारे फॉर्म आते हैं, मैं ऑलरेडी इस चीज़ पे वीडियो बना चुका हूं कि क्रिएटिन, एक बहुत ही पुराना, बहुत ही ज़्यादा रिसर्च किया हुआ, बहुत ही सेफ सप्लीमेंट है और इसका जो सबसे अच्छा फॉर्म है वो है क्रिएटिन मोनोहाइड्रेट। तो मेक श्योर कि आप क्रिएटिन मोनोहाइड्रेट ही लें। ये सबसे सस्ता भी है, सबसे बेस्ट भी है, सबसे पुराना फॉर्म भी है और सबसे सेफ फॉर्म भी है। तो मैंने पाँच ग्राम लगभग क्रिएटिन डाल दिया है। अब मैं इसमें पानी डालूंगा। इसके अलावा मैं इसमें कुछ भी नहीं डालता और जो भी है आप लोगों को सब ईमानदारी से बता दे रहा हूँ। बंद हो जा भाई। तो गाइस ये मेरा प्रोटीन शेक रेडी हो चुका है। इसके साथ मैं लेता हूं 600 hundred mg alpha lipoic acid. 600 mg ये बेसिकली 300 mg की एक टैबलेट है, तो मैं दो टैबलेट ले रहा हूं, लगभग 600 mg alpha lipoic acid हो गई। अल्फा लिपोइक एसिड के बारे में आप लोगों को एक डिटेल वीडियो में बता चुका हूं कि अल्फा लिपोइक एसिड एक मास्टर एंटीऑक्सीडेंट है और ये हेल्प करता है आपके बॉडी में क्रिएटिन को एब्जॉर्ब करने के लिए। कैसे करता है इसके ऊपर डिटेल में मैं वीडियो ऑलरेडी बना चुका हूं, आई बटन पर लिंक अपलोड कर दी है, आप लोग जाके चेकआउट कर सकते हैं। तो गाइस ये लिया मैंने अल्फा लिपोइक एसिड। तो गाइस ये है मेरा POSTWORKOUTSHAKE. शेक में मैं क्या लेता हूँ पोस्ट वर्कआउट, यही लेता हूँ, जो भी लेता हूँ ईमानदारी से आप लोग को बता दिया हूँ। अगर आप लोग को ये जानना है कि क्रिएटिन कैसे काम करता है या फिर अल्फा लिपोइक एसिड क्या होता है, कैसे काम करता है, इसके साइड इफेक्ट्स क्या हैं, इसकी डोजेज क्या रखनी है, टाइमिंग क्या रखनी है, तो इन सब टॉपिक से मैंने डिटेल में वीडियो ऑलरेडी बना रखे हैं। आप मेरे प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। कुछ वीडियोस मैंने आई बटन पे अपलोड कर रखा है, वहां पे भी जाके आप चेकआउट कर सकते हैं। मिलता हूं आपसे अपने अगले वीडियो में। Till then be healthy, take care and जय हिंद।